नमस्कार दोस्तो, NCRT क्लास 11 चेप्टर 9 का एक्सरसाइज 9.2 का क्वेशन नमबर 1 देगे हैं कि find the sum of old integers from 1 to 2001 तो मतलब 1 लिखा हुआ है, और फिर 3 लिखा हुआ है, then 5 लिखा हुआ है, dot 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 2001 लिखा हुआ है, ठीक है, क्लियर है, हमको इन सब का sum निकालना है, ठीक है, अच्छा अगर मुझे ये पता चल जाया है, कि इसमें total कितने numbers हैं, तो सीधा सीधा एक formula हमारे पास होता है, n by 2, a plus l, मतलब first term और last term, लेकिन इसके लिखा हमको n पता करना होगा, कि total कितने terms इसमें हैं, 1 से 2001 के बीच में, odd numbers, तो उसके लिए क्या करेंगे हम, a, n हमको पता है, यहाँ पर question के according क्या है 2001, और formula क्या होता है, a plus n minus 1 into d, तो 2001, a क्या है 1, n minus 1, d क्या है 2, तो यानि इस relation से हमारे पास n की value आ जाएगे, तो 2000, यह 1 इस तरफ जाके minus हो जाएगा, equal to n minus 1 into 2, तो यह जो 2 multiply में हैं, इधर आएगा तो divide हो जाएगा, तो हो गया है, 1000, equal to n minus 1, तो यहाँ से n की value आ चुकी है, हमारे पास 1001, तो मतलब total 1001 हमारे क्या है, numbers है, तो अब हमको simple, s n चाहिए था, तो s 1001 will be 1001 by 2, a plus l, l मतलब last time, so 2001 or 1, 2002 divide करेंगे, तो this is 1001 का square, क्यों, क्योंकि 2002 को जब 2 से cancel करोगे, तो 1001 आ जाएगा, 1001, 1001 दो बार है, तो 1001 का whole square, it is your answer, so I hope you understand this video clearly, if you have any kind of queries, then let me know by your comment, thank you for watching the video